Hello students! मैं Dr. Anupruita Mishra आप Anupruita Mishra's Electrical Engineering के चैनल पर आप बुक्स के डीटेल्स जानने वाले हैं कुछ स्टूडिट्स ने मुझे मुझे में एक कमेंट बॉक्स में पूचा था कि डिफरेंट बुक्स मैilles हमें सजेस्ट करें कौन से ही फॉलो करें तो सबसे पहले तो एक बच्चे ने मुझे RRB के लिए CBT1 और CBT2 के लिए बुक्स पूछी थी तो वो है GK Publication या Youth Competition Times की CBT01 के लिए और CBT02 के लिए GK Publication जो है वो ठीक रहेगी अब इसके बाद मैं Electrical Engineering की Different Subjects की बुक्स बता देती हूँ आप लोग को तो सबसे पहले मैं Electrical Circuits में Network Analysis Subject जो की मैं पढ़ा करती थी SGS ITS में Van Welkenberg से जो की Network Analysis, Network Theory और Circuit Analysis के लिए बहुत ही अच्छी बुक्स है इसके साथ साथ साधिकू की भी Fundamentals of Electrical Circuits बहुत ही अच्छी बुक्स है इसमें Different Types के Questions आप Refer कर सकते हैं और सुखी जाओ नागसकर की भी Circuits and Networks जो है ये बुक्स भी अच्छी है समर्जित घोष की भी Network Theory Analysis and Synthesis बहुत अच्छी बुक्स है और इसमें Unique Concepts डिलिवर किये हुए है Statements मतब मुझे पढ़ करी बुक के Statements पढ़ करी मुझे वैन वलकरमबर्ग के बहुत मज़ा आ जाता था और Questions साधिकों के देखती थी तो मुझे बहुत अच्छा लगता था तो आप ये बुक्स रेफर कर सकते हैं Electrical Machines में जो बुक्स है वो है नागरत को ठारी की जो की Electrical Machines में नागरत को ठारी है PS Bhimra की भी बुक्स है Electrical Machines और PS Bhimra की आगे और मैंने नीचे लिखा हुआ है Generalized Machines ये दोनों बुक्स भी बहुत अच्छी है शानदार कहना चाहिए और GSITS में हम भी डेल्टरो फॉलो करते थे Electrical Machines and Power Systems इसके साथ साथ मैंने M.G.C.A. से भी पढ़ा हुआ है जब मुझे Advanced Machines पढ़ना रहता था Advanced Concepts पर जाना रहता था एसी Machines के तो अश्वाक हुसेन मैंने Follow की पढ़ाते टाइम जब मैं College में पढ़ाना शुरू की तो मैंने अश्वाक हुसेन को Follow किया इसी तरीके से साई देनासर की जो Electrical Machines and Power Systems से उसमें भी Concepts अच्छे दिये हुए है A. Fitzgerald और C. Kingsley की भी Electrical Machinery वाली बुक मुझे बहुत अच्छी लगती थी कुछ Special Concepts में मैं Refer कर लेती हुए हैं ऐसी Power System की जो बुक्स हैं वो एक स्टीविंसन जो मेरी फेवरेट थी Power System Analysis की उसे Follow करती थी और Normal Power System Analysis पढ़ना है तो C.E.L. वादवा, Power System की एक अश्वाक हुसेन की भी बुक है वो भी आप Normal Basic Power System समझना होता अश्वाक हुसेन से और नागरत को ठारी से समझ सकते हैं जिसमें Power System Engineering के बारे में बताया हुआ है और बेटा Power System जो है वो Power System 1, Power System 2, Power System Analysis और हम Faults and Protection कई तरीके से Power System को पढ़ते हैं बेटा Power System के अलग-अलग facets को समझते हैं तो इसकी बहुत सारी बुक्स है जब मैं Power System डीटर में पढ़ाँगी तब मैं और बताँगी पर में इन्ही बुक्स को मैं रेफर करती थी ऐसी कंट्रोल सिस्टम की जो बुक्स थी वो ज़ो रेफर करती थी मैं वो ओगाटा करती थी जो सेकेंड नमबर पर लिखावा है Modern Control Engineering पर M.Gopal की कंट्रोल सिस्टम इंजिनेरिंग और BS.1K की कंट्रोल सिस्टम इंजिनेरिंग और साथ मैं Automatic Control System को और Farad की जो थी वो भी मैं फॉलो कर लेती थी तो मुझे ये बुक्स अच्छी लगी पर Control System मैंने कभी पढ़ाया नहीं बेटा सिर्फ मैंने पढ़ा है अपने B.Tech, M.Tech और PhD के टाइम भी थोड़ा बहुत पर मुझे ये सब्जेक बहुत पसंद था By Chance मुझे कभी पढ़ाने का मौका नहीं मिला इस सब्जेक को बट मैं बहुत इच्छूख हूँ इसे पढ़ाने के लिए पर जो बुक्स में रेफर करती थी वो मैंने यहां पर मेंशन कर दी है Electromagnetic Theory one of the best subject जो मुझे बहुत अच्छा लगता है और यह मेरा हमेशा Electrical Machines के साथ अगर कोई कहे कि और कौन सा subject बहुत ज़ादा पसंदे पढ़ाना तो मुझे Electromagnetic Theory subject पढ़ाना पसंदे बिटा यह मैंने जो subject है वो पढ़ा है साधिकों से हेट से William H. हेट से Engineering Electromagnetics वाली जो fourth number पर लिखी हुई है राओ की भी book Elements of Engineering Electromagnetic यह बहुत अच्छी book है short में बहुत अच्छा दिया हुआ है मैंने पढ़ाते टाइम इसको refer किया है PV गुपता को भी मैंने पढ़ाते टाइम refer किया और PV गुपता मुझे basic के साथ problem solving में मुझे बहुत अच्छी लगी GSITS में रहते हुए हमने जो book follow की थी वो William H. Hate की follow की थी D. Cross की की थी और Jordan and Baman की की थी fourth, fifth और sixth number की जो book से यह मैंने refer की थी BTEC के टाइम पर पढ़ाते टाइम मैंने follow की साथी को PV गुपता और N.N. Rao की यह books बहुत अच्छी है एक संदीप वाली की भी book है जो मैंने यह mention नहीं किये पर वो book भी बहुत अच्छी है बेटा तो आप देख सकते हैं इन किताबों को refer कर सकते हैं और जैसा कि मैंने last video में बताया था बेटा इन books को खरी दिये अपनी book bank create करिए खुद की और यह lifelong assets होते हैं बेटा तो आज मैं इतना ही बताना चाहूंगे बेटा किनी कारणों की वजह से मैं अभी पढ़ा नहीं पा रही हूं टीचिंग वाले मैं अपने videos नहीं publish कर पा रही हूं पर within two three days या हो सका तो next video मेरा इसी पर पढ़ाने के साथ मैं start कर दूँगे बेटा कुछ किसी particular काम में फसी हुई हूं उस वजह से तो उमीद है आपको ये सारे references books की list समझ में आई होगी तो मेरी request है कि आप कुछ books जरूर खरी दिये जो की ख़जाना होती है किसी भी particular topic को समझने के लिए मैं जरूरी यह नहीं कहूंगी कि electrical engineering पर हर student जो की पढ़ रहा है उसे किताबे जरूर खरीदनी चाहिए Thank you